हेलो ए स्टुडेंट, एजुकेशन टेली विजन मा फेरी पनी तपा हेलो लाई स्वागत छा आजा चाहे हामी सिलिंडर एन एस्फेर मा भग को बाकी प्रोब्लेम हरो को बारे मा डिसकास गर छों प्रोब्लेम नमबर, एक्जामपल नमबर 7 हेरनू तब एसमा चाहे के भने आचा प्रोब्लेम मा चाहे जस्तु सुकई भनोस तरह तेहां चाहे फर्स्ट कनसेप्ट के यूजगरनू पर्यो फीगर लाई चाहे माईन्ड मा भिजोलाईज गरनू पर्यो यदि फीगर लाई माईन्ड मा भिजोलाईज गरना सक्नू भय भने प्रोब्लेम जस्तु सुकई होस फर्मुलात हामी तेही यूज गर्छुम जुन हामी थेओरी पार्ट मा पढ़्याचुम अब चाहे एना लाईज गरनूस ता एसमा पहिला अ शोलीड मेटालिक एस्फेयर अफ रेडियाश 6 सियम अब यहाँ आरनूस ता अ शोलीड मेटालिक एस्फेयर अफ रेडियाश 6 सियम is melted and drawn into a cylindrical wire of diameter 0.2 सियम find the length of the wire अब चाहे तापाई लाईज यहां के सोधी रेडियाश अब शोलीड मेटालिक एस्फेयर पहिला ता एस्फेयर निनूस अब विज्वालाईज गरनूस ता यो आम्रो चाहे एस्फेयर भायो यो चाहे मेटालिक एस्फेयर छा एस्फेयर भानना ले तापाई मेटाल को जुन किर्केट बल जसते हुँँच तियो पनी विज्वालाईज गरना सकना हुँँच अब प्रोब्लेम लेके भनी रहाचा कि त्यों मेटालिक एस्फेयर लाई अब मेल्ट गरे रहा हेरनु भाचा होला कहीं मेल्ट गरे रहा अब सिलिंड्रिकल सेप मा लाना खोजी रहाच अब एरनुस्त अब यो चाहे सिलिंड्रिकल सेप मा लाना खोजी रहाच यो हामरो अब सिलिंड्रिकल सेप मा लाना खोजी रहाच प्रोब्लेम लेके भन्याचा पहिला या आरनुस दीजिनास हीोँ Um अब मेल्ट गरधाखेरी मेल्ट गरधाखेरी सेप और चेंज जाओ satisfying मेल्ट गरधाखेरीங TuAg के चाम सम्हेत है यहां त्हाब ही परणश weapon A metallic sphere of radius 6CM is melted and drawn into a cylindrical wire of diameter 0.2CM भने छी, cylinder को case मात 2 ओटा circular base हुन छ, यो जुनत पाई को diameter छ, यो diameter भने को 0.2CM भने छी, radius कती हुन छा, आमरो radius भने को, ता 0.1CM भायो अब है नुस्त, हामी लाई चाही length, अब यो wire को length चाही calculate गरनू पर, यो कती length समा गाया चे भन्दा खेरी यो ता हमरो height भयो ता पाई यल पनी लेखना सकुनू छ, ते समा चाही confusion न हुनूँश अब melt घरेर चाही हामी योटा cylindrical wire मा convert गरियों अब cylindrical wire मा convert हुदा खे दी, अब height कती, कती length समा चाही wire बनाऊना सकीन छ, melt गरेर cylindrical wire को length चाही कती पुग्यों ते चाही calculate गरनू परने, अब चाही आमी के गरूं अब ता figure मा ता पाहीर, दी ओटा figure चीओ, Sphere भायो ता पाही को, U Cylinder भायो, अब ता analyze गरना सजीलो हुँच ता पाहीले ते से ले जाही पर तेक प्रोब्लेम मा figure मा analyze गरनूश, ताकी ता पाहीला सजीलो हुँच, अब हैरनूश फोर Sphere भिंदा भिंदे गरनूश अब हैरनूश ता Sphere को केस मा रेडिया सामिसांगे कती छा, 6CM फिरी पनी मा योटा concept यहाँ एट गरना खोजी रहाचू, Sphere मा, अब हैरनूश ता Sphere को भोलूम येदी निकालनू भवयो भने जत्ती भोलूम को Sphere हुँच, ते तीके भोलूम को ता SILINDRICAL वायर मनाओना सकनूँच तापाई, बाहर भाटा तथापना मिल दई न, तेसो भवय तापाई ठाकके ते तीके भोलूम को SILINDRICAL वायर मा कनभर्ट गरना सकनूँच, तेसो भवय अब अचाहि हामी भोलूम यहां calculate गरनू पर यह भोलूम कालकुलेट गरेरा सिलिंड्रिकल वायर को भोलूम हामी calculate गर्शों रत्यों दुइटाईलाई दाजे रा compare गरेरा लेंध हामी निकालना सब्सम रह यह सी पोईंट भीवले पनी important problem हो अब हैरनूस्ता भोलूम भनेको यह भीवन मानी रहाचुमा भीवन is equal to अब फर्मुला समझीनूँच, माइन्ड माचाही math मजाले बुझनाको लागी जुन standard form हरू छा तेस standard form हरू पनी समझीनू जरूरी अब यहां एरनूस्ता हामी लेके पढ़्या थियों 4y3 pi r cube that is 4y3 into अथबात ता पाई यहां चाही 3.14 16 पनी राखना सकुन हुन छा नत्र ता पाई 22 upon 7 किना बंदा केरी pi को भ्यालू हो अब रेडियास अब युनिट चाही विचार गरनू हो ला यहां युनिट विचार ग अब हैरनूस्ता 6 को cube हां यहां is equal to अब हैरनूस्ता volume चाही calculate गरनू पर्यो volume calculate गरनूस यह calculate गरनूस्त यह calculate गरनूस्त बने यादि pi ने राखने हो बने 288 pi cm3 चाही हम्रो बोलूम आउच अब हैरनुश त अब स्फेर को काम तब हयो अब के गरनुश सिम्लरली सिलिंडर को लागी गरनुश भिन्दा भिन्दे लेकनुश अब सिलिंडर को डाइमेटर यहां आउँ लाए दाइमेटर लाए दी मानूं दी इस इकल टू जिरो पोइंट टू सियम और radius is equal to 0.2 upon diameter यदि दिये कुछ हा भरे radius निकालनों को लागे तो दोई ले divide गरनू पर यो divide गर दिनूँश 0.1 cm आवा है नुश्टा cylinder को volume निकालनू तो पर यो किना भन्दा है किरी volume तता पाई बढ़ाऊना शकुन होनना ये तीके volume को cylindrical wire पनी वन्दा भनेची पहला V निकालनू स्ता प्रोब्लेम को अधार मात ता पाई को V1 is equal to V2 उन्जा की हुदेना V2 भनेको cylinder को volume कीना भन्दा केरी तीके volume को तता पाई metallic wire बनाऊना शकुनुँँँछ बाहरा बार ये थापना मिल दाई न ते सो भए volume ता पाई चेंज गरना सकुनुँँँँँँँ न या V1 दायमिले calculate गर्या छुम Pi cm3 is equal to V2 भनेको cylinder केसमा की हुँँँँँँच Pi r square याच भनेको तापाई फीगर मायर न भावला याच भनेको तेहीं लेंधो तापाई यल राखना सकनों जा फरक पर देना धरा कन्सेप्ट तापाई को किलिया हुनु पर्यो यहां यो पाई-पाई ता हमरो कैंसिल ने भाई रहाए चा रह स्क्वाई यह और 288 रह स्क्वाई भने को ता 0.1 को स्क्वाई इन 28 यह और याच इज इक्वाल टू 288 अपान 0.1 इन्टू 0.1 रह यो तापाई को cm मा जान्सा इज इक्वाल टू अबा हैरनुस्त अबा कैल्कुलेट गारनुस्त जे आऊच तेहीं हमरो सिलिंड्रिकल वाईर को लेंथ अथवा सिलिंड्रिकल वाईर को हाईट हुन्छ यह cm भायो अबा हैरनुस्त सीम मा पनी तपाई राखना सकुन हुन्छ नत्र के गरनुस मीटर मा लाना कुलागीता अबा के गरनुस्त यहां डिभाईड गरनु पर यह अंड्रेड ले डिभाईड गर दिनुस्त यह भनी को ठाक कै तपाईको 288 मीटर हुँँच दिवाइड गर्णु भवय भने मीटर मा राखनुच अई सरी तपाई सोल्व गर्ना सकनुच एर नुस्त मजाले कसरी इजली सोल्व गर्ना सक्यूं हामी र एस्ते एस्ते प्रोब्लेम ये सीह मा पनी आई रहा हुँच तेसेले ड्राउनु परदेन अब चाई हामी नेक्स्ट प्रोब्लेम तीरा लागूं एक्जाम्पल नंबर एट र यो भी बी आई प्रोब्लेम हो प्राई एस्तो प्रोब्लेम सोधी रहा हुँच अब एर नुस्ता कंपोजिट फिगर भनेको यदि तापाई यहां एर नु भायो भने यो तापाई को ठाके सिलिंडर भायो र यो हेमियस्फेयर हेमियस्फेयर दुई ओटा हेमियस्फेयर कनेक्ट भाया छा तियो कंपोजिट फिगर मा र यो उटा सिलिंडर भने छी अब तापाई संगात हेमी एस्फेर को साद साद सिलिंडर को कंसेप्ट पणी हुनु परियो यदि कंसेप्ट छा भने तापाई चाही एजली सोल्व गरना सकुन हुन चाही हां अब अब यह नुचता कैलकुलेट के गरना भने आछ दश सर्फेस एरिया surface area भने को ताइयरेक्ट तपाई तरी calculate गरना सकन était safas area भने को तपाई लाए hemi Isphere को area पनी जोर्णवा परियो। कर्वड surface को area पनी जोर्णवा परियो femme Isphere को area पनी जोर्णवा यदि 3 ओटे area लाई judge गरने हो भने तिन ओटे area लाई add गरने हो भने composite figure को surface area आओ कि आउदेने तपाई एकचोटी विचार गर नूँश किना भन्दाखेरी कंसेप्ट तपाई को किलियर गर नूँश कंसेप्ट किलियर गर नूँश तीन ओटे को यदी एड गर ने हो बने कंपोजित फिगर को एरिया चाही आउश अब यहां एड नूश्ता यच कती छामी सांगा होटी सीयाम रेडियस भने को 3.5 सीयाम अब आज़्वन रियुटा कंफीजन किलियर गर दियूँँँँट पाई हरु कोई हैं अब हैड नूश्ता शिलिंडर माता सी बेस पने हुँँचा सर्कुलर बेस जुनता पाई यहां देखी राखनो भाद छा सर्कुलर बेस को यदी रेडियस 3.5 चा भने यो हेमी स्फेरिकल इंड को पने ता 3.5 ने हुँँचा यहां चाहिए कन फ्यूजन होनुश अब के गरनुश अब हामिलाई केस जायो फर्स्ट माँ नाव टोटाल सर्फेस एरिया ए इस इकल टू पहला फर्मूला के टम मा लेक दिनुश ता अब यहां के गरन शकनुँचा पाई एर नुश ता 2 ओटा हेमी स्फेरिकल इंड सक पहला ती 2 ओटा दुई ओटा हेमी स्फेरिकल इंड को एरिया चाय पेला लेकनुश अब हेरनुश ता एस्फेर मा एस्फेर को के हुन त्या मिशंगा फोर पाई आर स्क्वाइर हेमी स्फेर चा तेसो बहें 2 ले डिभाइड गरनू पर्योगी परेना 2 ले डिभाइड गरनूश भने छी हेमी एस्फेर को एरिया त 2 पाई आर स्क्वाइर हुदो रही चाय पलस अरको हेमी एस्फेर को एरिया पनि 2 पाई आर स्क्वाइर भव्यो रहू हेरनूस ता कर्व्ड पोर्शन पनी ता उन्च नी सिलिंडर मा अब कर्व्ड सफेस्को इर्या पनी यहां एड गवर्णू पर्यू जुन ता पाईलाई थाहाचा टू पाई आर याज भनेची 4 पाई आर याज अब हैर नुस्ता अब के गर ना सकिन्छा अब भैलू चाहिता पाई ठाके राक दिनुस 4 इन्टू 22 अपन 7 रा रेडियस भनेच को ता अपाई हैर ना सकनुँँच 3.5 को स्क्वाइर प्लस 2 इन्टू 22 अपन 7 इन्टू 3.5 इन्टू अब हैर नुस्ता हाइट काती चाहाँ मिशांगा लेंथ भनेर पनी दिना सक्षा लेंथ पनी ता हाइट है होनी अब हैर नुस्ता 40 cm रैच आम्रो 40 राखनू रा क्याल्कुलेट गर्नू यो क्याल्कुलेट गर्नू भने cm2 आयो अब हैर नुस्ता हाम्रो surface area को काम सक्क्यों अब ता volume निकालनू पर्यो volume मा पनीत मके मानिराच्छो यो आम्रो v1 भयो यो volume ता पाईको v2 भयो यो भोलूम तपाई को भी थीरी भयो composite figure को भोलूम निकालना को लागी ता तीन उट्टै भोलूम लाई एड गर दीने हो भने थी भने ची ता composite figure को ता भोलूम आयो जस्तो शुकई figure दियोष composite figure होष चाई जस चिलिंडर होष जे सुकई होष तरह ता पाई को माईन माँचाई formula हुनू पर यो तियो formula यूज गरे रा ता पाई चाई शुल्भगर्ण सकनूँच अब या आयनूस्त तही concept ले हामी यूज गर छूम नाव भी इस उकल टू भोलूम composite figure यो भोलूम भाने को ता पाई figure एक चोटे एर नूस्ता figure माँ V1 प्लस V2 प्लस V3 हो किया इना V1 भने को ता सिलिंडर भायो भने छी सिलिंडर को लाइगे ता हामी डाईरेक्ट formula यूज गर छूम पाई आर स्क्वाइड या च अब यूज नूस्ता V2 भने को ता हेमी एस्फेयर रहे स्फेयर को लाइगे हामी संग फर्मूला के छा 4 by 3 pi r cube भने छी यूज ता पाई को हेमी एस्फेयर भागो कारले करता दुईले डिभाइड गर दिनूस pi r cube plus यूपनी ता हेमी एस्फेयर हो pi r cube अब भालू राखनूस अब यो calculate गर नूस जे calculate गरे रहा हो छते हीं आमरो भोलूम अपदी solid figure हो जुन छाइब प्रूबलेम ले दीएकुराई छे यां अब ये नूस्ते यां हामरो रिजाल्ट आई सक्यो 1719.67 cm2 यो भनेको ता हामरो भोलूम अपदी solid figure जुन चाइब प्रूबलेम ले दीएकुराई छे यो प्रूबलेम पनी इस तो प्रूबलेम चाइब प्राइस होधी रहाऊंचे composite figure बलाया तेसे ले note गर्नूस ताकी ताप हार लाई काम लाग्छा अब नेक्स्ट प्रूबलेम तेरा फोकस गरूम यो एर नूस्ता यां के बान्या छा सजिल्लो ता सजिल्ले छा तरक concept चाइना लाइज गर्नू परियो concept लाइज चाही monetize गर्नू परियो accelerate गर्नू परियो retard हुनू अब हैर नूस्ता इफ दी perimeter of the great circle is pi cm find the volume of the hemisphere short कोई चनमा छे आउने चांस हून छे इस्तो अब हैर नूस्ता perimeter perimeter p भने कामिसंग कती छा? pi cm अब हैर नूस्ता unit विचार गर्नू होला म जहीले भनी रहाँँछू की unit चाही विचार गरे रागारी भन्नू स्तागे ता पहलाई सजिल्लो हुन्छा mistake हुने चांस चाही कम हुन्छा minimum हुन्छ अब हैर नूस्ता यो ता आमरो pi cm भने ची perimeter of great circle को perimeter भने को ता 2pi r उन्चा की हो दिना तेहीं concept यूज गरूं 2pi r is equal to pi अब हैर नूस्ता यो pi यो pi ता cancel भाई रहाँछ अर्थाथ 2r is equal to 1 और radius is equal to 1 by 2 cm 0.5 cm radius आयो अब चाही यांके गर्नू पर्षा अब भोलूम अब है the hemisphere अब माइड मा के गर्नूस भोलूम अपधी hemisphere होग के formula चाही माइड मा समझीनू पर्यो माइड मा चाही formula राखनूस ताके तापाई direct सोब गर्न सकुनूंचर calculation speed पनी तापाई को बर्षा अब हैर नूस्ता now V भने कुता भोलूम अफ हेमेश्पेयर 2 by 3 pi r cube भनेची 2 by 3 into 22 upon 7 into r cube भने कुता 0.5 को cube भायो यो तापाई sr लेखना सकुनूंच 3.1416 into 0.5 को cube अब है नूस्ता solve गर्न भायो भने 0.2618 cm cube चाही हामरो यहां एंसर आउसा अब है नूस्ता कती सजीलो तरीकाले हामी solve करना सक्यों तरह तापाई को concept चाही किलियर हुनू पर्छा अब नेक्स्ट प्रोब्लेम तीरा मुभ गर्णू मामे यो प्रोब्लेम है नूस्ता या के बने राचा दा भोलूम अफ चिलिंद्रिकल क्यान एज 3.08 लिटर इफ दी एरिया आफ इस बेस एज 154 cm2 फाइन इस कर्प सर्फेस अरिया अब अब है युनीट कंवर्षन चाहिए उनू पर्यों युनूपर्यों जाननों पर्यों यहां यदि उनिस कंवर्षन गर्णू जाननों भा रहां च क्यान उस आब 1L is equal to 10 to the power minus 3 meter cube हुँँछ भने छी अब तापाइलाई यहाँ एडनुस्त योत सेंटीमीटर माँछ अब तापाइलाई सेंटीमीटर सियम क्यूब माँ लानू परे अर्थात अतबातापाई मीटर क्यूब में राखना सकना हुँँछ यदि 1L is equal to 10 to the power 3 meter cube भायो भने cm मा चाहिक हुँँछ त्योपनी टेक्निक्स यहाँ आब एडनुस्त 10 to the power minus 3 meter into meter into meter तो meter क्यूब लाईमा गरना सक्छू अब मीटर बाटा cm मा लानू पर्यो भने 100 ले मल्टिप्लाई गरनू पर्यो 100 ले मल्टिप्लाई गर्दी नूस् भने ची 10 to the power 2 10 to the power 2 10 to the power 2 अब है नूस्त 10 to the power minus 3 10 to the power 6 यो भने कुद तापाई कू 10 to the power 3 cm cube भायो अर्थात 1L is equal to 10 to the power 3 cm cube हुदो रही शा अब तेही concept यूस गरूम डाइरेक्ट तापाई अब मल्टिप्लाई गरे रहां 10 to the power 3 ले मल्टिप्लाई गर दीने हो भने यो cm cube मा जान्छ अब है नूस्त अल्सो यहां चाहि एरिया अफ इट्स बेस एरिया अफ इट्स बेस सिलिंडर सिलिंडर माता सर्कुलर बेस हुँँच भने छी a is equal to कती सामी सांगा 154 cm square area भने कोता सर्कुलर बेस को एरिया भने कोता πाई r square हुँचा की हुदाई ना पाई r square हुँचा भने ची तपाई यां के गर्नुष पाई r square is equal to 154 cm square भायो अर्थाथ अब मा के गरी रहा चुए यां पाई r square is equal to 154 cm square हुँचा equation मानी रहा चुला यो हाम्रो एलेकुलागी equation 1 भायो अब भोलूम भाट पनी तपाई भोलूम मा पनी योटा equation आउच भोलूम भने कोता हाम्रो pi r square याच हुँचा की हुदाई ना तेहां भाटा तपाई याच चाही easily calculate गर्ना सकुन हुँचा रहा यहाँ भाटा equation ना मान्दा नी हुँचा अब याच नुश्ता r square भने कोता 154 अपन pi अर्थात radius is equal to root अंदर 154 pi हुँचा की हुदेना अब यहाँ भाटा तपाई रेडियस हामे calculate गर्ना सक्छूँचा पाई ले divide गर्ने हो भने 49.09 अर्था 49 नहीं मानुँचा तेशो भाए रेडियस ता हाम्रो 7 cm आयो यहाँ भाटा अब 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 हामिलाए height चाहियो अल्सो pi r square h is equal to 3.0810 to the power 3 अथबा तापा योपनी लेखना सक्णूँचा multiply गर्दिनुच multiply गर्नो भाए बने योपनी तापाई लेखना सक्णूँच अब है नुष्था pi r square को भ्यालू ताहामिशंग चाव 154 154 into yach is equal to 3080 भाए तेशो भाए याच भने को ताहाम्रो 3080 upon 154 भाए अब है नुष्था योथा cm मा जान साब डिभाइड गर दिनुच डिभाइड गरे रा हाइट पता लगावनुच हाइट भने को हाम्रो यहाँ 20 cm आयो अब है नुष्था यहाँके calculate गावनुपर शर्फेस एरी आरा curved surface एरी आको ताहामिशंग फर्मूला नहीच a1 is equal to curved surface एरी आरा फर्मूला अमिशंग केच टू पाई आर याच अब है नुष्था 2 इन्टू 3.1416 रा रेडियस चाहिव अब है नुष्था यहाँ रेडियस भने को ताहम्रो 7 cm आय सक्या चाओ अब तेही रेडियस को भालू यहाँ राक दिनुष्था इन्टू 20 यह भने को cm स्क्वाइर मा जान्च यह चाहिए आम्रो curved surface area of cylindrical can आय सक्यो जुन चाहिए प्रोब्लेम ले सोध्या थियो अब है नुष्था यह पनी calculate भायोर यह प्रोब्लेम हरू पनी यह c point of view ले लंगेज मा दिये को हुँँछ तो यह प्रोब्लेम भरू बनाऊना को लागी के गरनुपर्यो फर्मूला चाहिए था हुँँपर्यो यदि फर्मूला था चा वने ता पाई easily implement गरे रा calculate गरना सक्न हुँँछ अब यह आयरनू ता पहिला चाहिए data लिनुपर्यो अब यह आयरनूस्त के भन्या चाहिए यहां चाहि के बन्या छा, the area of curved surface of a solid cylinder is equal to 2 by 3 of the total surface area भने छी, अब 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 cylinder को curved surface area को formula थाऊनु पर यो यहां, रह अर को total surface area को चाहिए formula थाऊनु पर यो, अब अमा के माने डाया छू, a1 भने को हाम रो curved surface area भयो in accordance with problem, curved surface area भने को ता, 2 by 3 times total surface area था, a2 चाहिए total surface area माने को अब यहां एर लुस्ता कर्व सर्फेस एरिया को फर्मूला आमिशंगा केश 2π आई आर याज 2 by 3 टाइम्स टोटल सर्फेस एरिया भनेको सिलिंडर को टोटल सर्फेस एरिया को फर्मूला में मुराइज गरनों टोटल साफिस हे रिया बने कुता हम्रो 2 pi r r plus yach भयो अब है रूस्त यहां हेड़ने हो भने तो 2 pi r र 2 pi r cancel भई रहाच, cancel गर्धिनोज, remaining बनी पामिसांगा yach is equal to 2 by 3 times r plus yach 3 तो हम्रो divide माच यहां और को side line हो हने तो multiply माजांच तेशो भये 3 चाहिए यहता multiply माजो 3 yach is equal to 2 times r plus yach और 3 yach is equal to 2 ले multiply गर्नों पर्षा भबा radius रा हाइट दोईटे मा multiply होन्छा, multiply गर्दिनोज, 2 r plus 2 yach यो 2 yach भने को ता उता plus मा छा, यादी यो side line हो भने ता minus मा जान छा, तेशो भये 3 yach minus 2 yach is equal to 2 r or yach is equal to 2 r equation 1 मान्दियुम अवा यहां यहां ता हम्रो known term में आये न, जस्ट यहोटा relation हामिया डेवलोप गर्यों की height, height of the cylinder is equal to the 2 times of the radius of that cylinder अवा है नुस्त अरको पनी कन्दिशन्स हामिशांग, if the surface area is 9 to 4 cm square find the volume of the cylinder, surface area हामिलाई दीशा क्या साहिया है surface area भने को ता हम्रो, a2 रही छा, a2 is equal to 9 to 4 cm square अवा है नुस्त टोटल सर्फेसे जा भने को ता हम्रो, 2 pi r, r plus, याच हुन्छ is equal to 9 to 4 cm square अवा चाहिए यहां k गर्ना सक्रिंछ अवा है नुस्त हामिशांग यहुटा relation आई सक्या छ height is equal to 2 times the radius of the cylinder अवा यहां instead of height तापाई क्ये गर्ना सक्ना हुन्छ 2 r replace गर्दिनु from equation 1 अवा है नुस्त हाइट को सक्टा मा just replace गर्दिनुस 2 r is equal to 9 to 4 cm square अवा यह चाहिए काया बाट गर्नु भायो यह सरी लेखना सक्ना हुन्छ तापाई from equation 1 2 pi r यो भनेको r plus 2 r भनेको 3 r उन्छ अवा क्ये गर्नुस 3 r is equal to 9 to 4 cm square अवा यह रुस्त तापाई को ठाक के यहाँ 6 pi r square is equal to 9 to 4 अभर हानीला यहाँ चाहिए एको radius हो यदि radius यहाँ बाटा हामी calculate गर्यों भने equation 1 मा राखे र height of the cylinder पनी हामी calculate गर्ना सक्छों रा cylinder को volume निकालना coding ती यहाँ हेरनु भवय भने find the volume of the cylinder भन्याच cylinder को volume चाहिए calculate गर्ना भन्याच तेशो भवय cylinder को volume calculate गर्ना radius रा height आये छी पूग छ समझीनू अला यदि पहिलाकु lecture हरू हेरनु भाद छहीना भने 6 pi हुन्छ अबा calculate गर्ना यह डिवाइट गर्ने हो भने ठाक काई तपाई को root under 49 नाउ छा तेशो भवय रेडियस भने को थाम्रो 7 cm i सक्यो अल्सो राम equation 1 we get अबा हेरनुस्त यहाँ height is equal to 2 times radius छा तेशो भवय height भने को थाम्रो 2 in 2 7 is equal to 14 cm i अबा हेरनुस्त volume हा मिलाई चाहियो volume ता अबा calculate गर्ना चाहियो अबा direct formula लागावनूस now v is equal to अबा भोलुम यो ता सम्जीनु पर यो formula सम्जीनु पर यो रा formula सम्जेर तहीं हामी implement गर्चूं अबा हेरनुस्त फर्मूला भने पामिशंगा केश पाई आरे स्क्वाइड याज पाई भने को 3.1416 अथवा ता पाई 22 अपन 7 राखना सक्न हुन्छ अबार एडियास भने को थाम्रो 7 स्क्वाइड इन्टू 14 यो भने को भोलुम भावव कायनले गर्दा cm3 हुन्छ अबा हेरनुस्ता मल्टिप्लाई गर्नुस जी रिजल्ट आँछ तहीं हाम्रो यो प्रूबलीम को सोलूशन हो 2155.1376 cm3 चाही हाम्रो भोलूम आयो रएको येस इपॉट अब भूले पन्टिट प्रूबलेम हो येस ते प्रूबलेमारो सोदिनी रहा होंच तेसेले भिचार गर्नु होला तापाय नोट गर्ना शक्न होंच अबँचाहा येस ते प्रूबलेम तिर लागों नेक्स्ट प्रोब्लेम तीर, प्रोब्लेम नम्बर डी, यदि भुक छा भने, भुक मा पनी तपाई हेडना सकुन हुन्छ, रमक की सजेश्ट गर्चु तपाई हर लाए, नोट गर्नुष, ताकी तपाई हरु शोल्ब गर्ने मेठर चाई, भुझना सकुन हुन्छ, रद हाइट को सम, यहाँ हाइट को सट्टा चाई, लेंध पनी दिना सक्षा, लेंध भरेगे, त्यो हाइट ने हो, हाम रो सिलिंडर को, अब हैर नुष्ट, यहाँ की भन्याचा, फर्स्ट कंडिशन मा, the sum of the radius of the base, and the height of a solid सिलिंडर is 37 cm, अब सुलूशन स्टाट गरूं, अब हैर नुष्ट, sum of the radius of the base, height is equal to 37 cm, तपाई equation 1 मानना सकुनुँच, रद विजुलाइजेशन को लागे, तपाई फिगर पने बनाऊना, सकुनुँच ताईना, फिगर बनाऊनुच, यहाँ हाम रो सिलिंडर भायो, यहाँ हाइट, यहाँ रद रेडियस भने भाया हाम रो, रेडियस आर दी सक्याँच, अब हैर नुष्ट, दुई टे को sum, sum भने को आम रो, 37 cm यहाँ, दी एको राई सक्याँ, यहाँ यहाँ कंडिशन भायो ताई में कैल्कुलेट गरना सक्देनुँच, और कूर कंडिशन भीचार गरना अब है नुष्ट इप दी टोटल सर्फेस एरिया अफ दी सिलिंडर इज 1628 cm2 calculates its curve surface area and volume volume होस curve surface area होस total surface area होस cylinder में चाहिने भरे पहाम लए radius रा height चाहिन छ यदि radius रा height नोन छवने तपाई calculate जे पनी cylinder को calculate गरना सकनो छब तर यहाँ एरनू भायो भने our radius रा height unknown छब यो टाया condition हामे लए के दिये छब total surface area अपधी cylinder दी सक्या छब तेहाँ बाट चाहिए हामे calculate गर छूम अब है नूस्त अल्सो total surface area भने को आमरो 2 pi r r plus yach is equal to 1628 दिये को लए छे याँ अब equation 1 लाए एक चोटी विचार गरनू भोला equation 1 लाए विचार गरनू घवयो बने तपाई यहाँ बाट डाइरेक्ट instead of r plus yach यहाँ चाहिए substitute गरना सक्णू उन्छ रश substitute गरनू भोय भनेता यहाँ radius calculate हुन्छा की हुन जैना radius तेही जरी calculate भोय रहाच अब तेही गरनूँश equation 1 बाट replace गर दिनूश 2 pi r into अब डाइरेक्ट मा instead of r plus yach 37 लेखना पाउच हुन तेशो भोय वहाँ लेख चाहिए radius यहाँ चाहि r राखेर अब के गरनूश 16.8 upon 2 pi into 37 गरनूश अकुन्छ अब कैल्कुलेट गरनूश कती आई रहाच रेडियस रेडियस भने कुए आमलो 7 cm i o अब है नूश्ता शिलिंडर मां ता हाइट पनी चाहिए अब equation 1 मां ते ही कुडा चाहिए राख दिनूश 37 cm सा अब है नूश्ता यहाँ है नूश्ता यहाँ भायो भने रेडियस ता हमें कैल्कुलेट गरी शक्या शाक्या शुम तेसो भाये अब रेडियस को भ्यालो तेहां सब्स्टिच्यूट गरे छी हाइट ता आऊशा हम्रो हाइट आई सकेची ता भोलूम पनी आयो कर्व सर्फेस एरिया पनी आयो अब है नूश्ता इन्स्टिएड अफ रेडियस अब है नूश्ता रेडियस पनी आई सक्यो हाइट पनी आई सक्यो तेसो भाये अब भोलूम रा कर्व सर्फेस एरिया पनी आयो अउश्ता नूव अब है नूश्ता कर्व सर्फेस एरिया ये वन मानी आई सुमा 2PiR याच हामी संगा फर्मुला अब की गर्नूश्ता 2Pi इन्टो रेडियस वनेक आम्रो 7 इन्टो हाइट वनेको 30 अब याँ मल्टिप्लाई गर्नूश्ता 7 3 जा 21 21 2 जा 42 400 20Pi cm2 चाहे हाम्रो इन्टो हुन्छा तब है पाई को भ्यालू राखेरा कैल्कुलेट गर्ना सक्नूश्ता मैं आज़ाई πाई मात्रा राखेराया अच वहीं लेको लागे अब सिम्लर वित पाई भोलूम कैल्कुलेट गर्ना सक्नूश्ता भोलूम भनेको पाई आर स्क्वाइर याज अब याए रूस्त पाई लाइमा तेसरी राखे रहाँ छू 7 स्क्वाइर इन्टू 30 पाई इन्टू 49 इन्टू 30 पाई सी अम क्यूब भनेको आमरो भोलूम आयो अब याएर नूस्ता कत्ती इजली चाहि आमी क्याल्कुलेट गरना सकी रहाँ छू याए शरी ने तापाई स्टेफ रू फुलो गर्दै जाने हो भने प्रोब्लेम जस्तो शुके होँश तापाई चाहि क्यापेवल होनुँँच तापाई चाहि स्वल्व गरना सकुने होन चाहि अब चाहि नेक्स्ट प्रोब्लेम नबर ए मा चाहि के भन्याँच फस्ट माँ चाई प्रोब्लेम लाई छाई मजा ले जर्ज गर्नुष प्लानिंग गर्नुष ते स्पची इंप्लीमेंट गर्नुष अब यहां यहनुष्त अ अ होलो सिलिंद्रिकल मेटालिक फाइफ इज 21 cm लंग सिलिंड्री कर भने छी तपाई step flow गर दे जानूँश लेंद्ध होस या height होस यहाँ है नुस्ता लेंद्ध कती दी सक्याँचा 21 cm अब है नुस्ता इफ दी external and internal diameter of the pipes are 12 cm and 8 cm respectively find the volume of metal used in making the pipe अब है नुस्ता एक्स्टर्नल लेंद्ध माई D1 मानी दायाचू D1 मानने हो भने यहाँचाई D1 आम्रो कती 12 cm थिसो भए यहाँचाम लेंद्ध काम लाग्स रेडियस रेडियस भने को 12 cm भनेची 6 cm हाम्रो रेडियस आयो रा इंटर्नल हेर ने हो भने इंटर्नल हाइमिशंगा कती छाई यहाँ 8 cm R2 भनेको 4 cm हुन्छा अब हेर नुस्ता पहिला ताप अबले एनालाइज ग्राइज ग्राइद्यूं अब डेली लाइफ माँ पहनी ताप यहार हों पाइफ हेर नुभाच हुला वाटर पाइप अब हेर उस्ता त्यहार दुए ओटा डाइमिटर हुन्चा कि उदेना एक्स्टर्नल रा इंटर्नल रा माँ बाइटा को क्रास सिक्षन देखाऊना कोजी राइचुत पायों यह योटा मेटालिक पाइप मालूं रो यह भने को होलो भनेशी आवाट पानी बग नसक्षा चाहे नथिंग देर वेल बी नथिंग अभा कुणाई लेकी हुट चाहिफ को फोलो हुना सक्षा जेपनी हुना सक्षा अब यहा और थे न उसता हमरी मात्र होको ho अब यह नुस्ता बाहिर को बाट घटाई दिने ओ भने इंटर्नाल यो material content calculate हुँँछा की हो देना obviously material content calculate हुँछा अब हामी तेहीं गर्षों V भने को मानू material content को volume भायो अब यह नुस्ता pi r1 square height भने कोट दुटेकोलाई से मुन्छा minus pi r2 square याच अब यह नुस्ता common की आई रहाच pi याच ता radius मात्रा फरक्षानी आया हाम्रो pi र height ता common आई रहाच अब के गर्णूस commonly नुस् नत्रा टापाई direct पनी calculate गर्णा सकनून्छा r1 square minus r2 square pi इंटू हाइट यह नुस्ता 21 दिये को रही सामिलाई यह भने को 6 को square minus 4 को square 21 pi 36 minus 16 भने ची 21 21 इंटू अब यह आया नुस्ता 36 भाटा यही 16 गटाउने हो भने ची ता 20 डिमेनिंग हुन्छ 20 pi 36 अब यह आया नुस्ता 21 20 42 भनेची 400 20 pi cm q चाही material लागे को रहीश त्यो cylindrical metallic pipe बनाऊना को लागी तपाई यह री calculate घर्णा शकनोंच पाई को भ्यालू राक दिनूष calculate हुनच एजली अब यह नुस्ता कती सजिलो तरिकाले आमी solve गर्यूम अब चाही next problem तिरा मुह गर्यूम problem number F अब यह नुस्ता अब यह नुस्ता the internal radius of the cylindrical bucket of height 50 cm is 21 cm it is filled with water completely if the water is poured into the rectangular vessel with internal length 63 cm and breath 44 cm and it is completely filled with water find the height of the vessel अब यह तो problem को बारे मुह आमी discuss पनी गर्या थियूम र अज़नी आमी discuss गर्चोम यह नुस्ता हब यहाँ चाही के भन्याच पेला figure मा बुझूम योटा मानुम तपाई लईयो चाही हाम्रो cylindrical bucket मा मानी द्याचू cylindrical bucket लिये र तपाई इनार मा चाही पानी भर्ना जानु भाष टवेल मा पानी भर्ना जानु भाष अब तपाई के गर्नु भाष पानी तब भरेरा ल्याउनु भाष यो चाही वाटर भाष अब हेलनुस्ता अब चाही उनकी भनी राचा हाइट चाही हाम्रो bucket को 50 cm छ 50 cm छ अब हेलनुस्ता अब bucket मा पानी ले आये योटा हामी संग रेक्टेंगुलर भेशल पानी छ अब तेसमा चाही हामी पानी इस्टोर गर छो लेंध हामीले दी सेगया चा 63 cm और ब्रेथ पनी सेगया चा त्यों सिलिंड्रिकल भेशल को फोटी फोसिया कम्प्लिल चाही वाटार ले फिल गरने अब कटी हाइट चाहियो जुन बकेट मा हामी सिलिंड्रिकल बकेट मा इनार बाटा पानी ले आयो तेहीं बकेट तेहां गय तेहीं बकेट मा भगो वाटार ता हमी खन्यावने हो दी तेशो भए, भोलूम ता हम्रो चेंज हुदई ना, बुझनो भावाला ता पायार। विचार गरनुष, ऑनलाइज गरनुष, विजुलाइज गरनुष, सजील होन चे ता पायर। अब अब अगरनुष, ता युटा सिरिंद्रिकल बॉकेट पनी हामी संगा छा। अब यही र इंटर्नल रीडियस वनेको हाम्रो तेहा 21CM दीशाक्याच पानी वनेको हाम्रो यो भीत्रतमात्र अटाऊछ एतारतव पानी फिल गर्ना शकन ना तेशो भः याते इंटर्नल रेडियस को कामात्र लागिराच अवके गर्नुस इन्टार्नल डेरियस मा आर मानी रहाँ शू तेसो भाय 21CM भोलूम क्याल्कुलेट गर्नूस रब भोलूम लाई इक्वेट गर्दीनूस त्यो रेक्टांगुलर भेशल को भोलूम संगा किना वन्दा किरे ते तीके पानी तामी त्या अटाउना सकें शा अब प्रोब्लेम लेके सोधी रहाँ शा कि त्यो पानी अटाउना को निमती कती सिरिंड्रिकल भेशल को हाइट चाहिए अब हैरनुस ता नाउ भोलूम चाहिए एक्वेट गर्दीनूस भोलूम भन्यो कामरो कती हुन चाहिए पाई आर स्क्वाइर याच और ये भोलूम ता हामी रेक्टांगुलर भेशल मा राग शुमनी त्यो भन्दात बाहर जाना सक्नुन नाता पाई अब हैरनुस ता लेंध इन्टो भेथ इन्टो हाइट इज कोल टु पाई इन्टो 21 को स्काइर इन्टो 50 अब हैरनुस ता हामी संग प्रोग्लेम मा हैरने हो भने लेंध पनि दिशा क्या स, ब्रेथ पनि दिशा क्या स, तेहीं गर्णुस, लेंध पनेको आम्रो 63 इन्टू ब्रेथ पनेको 44 रहा हाईट हामिला, चाहिए yoh problem चाहिए, नोट गर्ना सखनों चाता पाई येस इपोईंट अब भीवलेपन इमपोटेल प्रोब्लेमू तेसे लेचाई नोट गर्ना नविर्शीन वाला पचीत पाईवलाई सजीलो हुन्छा अब यानुस्ता पाई इन्टु 21 को सपाई इन्टु 50 अब यान चाहे आमरो 63 रो 44 लाई मल्टिपलाई गर्ने हो बने ये आउश 21 को सपाई 50 गर्ने हो बने ये आउश अब है नुस्ता हामी लाइता सिलिंडर को हाईट चाहीं या सोधे पुरेईशा हाईट निकालना पो लागी यो चाहीं हामरो मल्टिपलाई माँ शा उता पठाई दिनु डिभाईर माँ जान्छ रा रिमेनिक भने को हामरो हाईट नहीं आउश अब पहला चाहे प्रूबलेम माजा ने बुझन होला यो सिलिंडरिकल बकेट मा भखक पानी लाई चाहीं रेक्ट्यांगलर भेशल माँ खन्या को रही छो जुन रेक्ट्यांगलर भेशल को लेंध्र ब्रेथ यहां दी शाक्या चाहीं ने भनेको हाईट सब कती हाईट समाच यो पाने जान्छा भनेची तेहीं भोलूम लाईता हामे या खन्याई रहा चोमनी भोलूम तर चेंज उदे ना तेहीं चाहीं या गरेको रही छा अब हैरुस्त हाईट भनेको हामरो 24.98 cm चाहीं आमरो भेशनको हाई टाइव भनेची एप्रुक्सिमेटली 25 आँछा 25 cm राख दिनुश इसते ही प्रोब्लेम हरु एसी मापनी सोधी रहा हुँँछ अब प्रोब्लीम फियू प्रोब्लीम को बारे मापनी हामि डिसकस गरियो अब यदी तपा हाई हरुस्त हैं जुन अलख व γιαॡब्लेम और ना is stored in a cylindrical vessel of internal radius 1.4 meter and height 1.5 meter. If it is transferred into rectangular tin cans, how many cans are required to empty vessel? अब कुरात तर तेहीं हो? अब यहां आए नुस्त हाइट दी सके कुराईशा? भनेची अब के गरनो पर्यो? वेजिटेबल घी जुन शा आम रो cylindrical vessel मा एस्टोर गरे कुराईशा? रा जसको internal radius रा height पनी दी सक्या छे यहां? अब यह नुस्त हाइट इन्टर्नल radius वने कुराईशा? 1.4 meter, height वने कुराईशा? 1.5 meter. भनेची यहां बाटा आमी volume चाही calculate गरना, सब्छों volume calculate गरनुस्त V is equal to pi r square याज pi into radius को square वने को 1.4 square into height वने को 1.5 meter cube चाही हामरो भोलू मायो भनेची गहीव को जुन quantity छ त्यों भनेको 9.2362 रही छ अब तहीं गहीलाई जसरी पानी खन्या जसते अब तहीं गहीलाई चाही योटा क्ये वन्चार rectangular tin जसको चाही length, bread, height दी सक्या छ यही त्यों rectangular tin cans मा राखने हो भने कती वोटा चाहीं छ भनेची यही भोलूम मा डिवाइड गर दीनुस जती वोटा चाहीं छ तिहीं हो आम रो result तिहीं हो एंसर योग प्रोब्लेम पनी BBI हो अब यहनुस ता number of can अब योग भोलूम मा छाही के गरनु पर्यों डिवाइड गर दीनु पर्यों भोलूम आउ तिवो टीन ले भोलूम भनेको ता length इन्टू breath इन्टू height ता हुन छ अब तेहीं गरनुस यहां तपाईको cm लाइड मीटर मा चेंज गर दीनुस यूनिट तो सेम राक्नु पर्यों 0.10 इन्टू 0.05 डिवाइड गर दीनुस जे आउसा तिहीं हाम्रो result हो अब हेरनुस तो यह सरी चाहीं हाम्रो number of can डिश्की सक्यों अब डिकान लाकू लागी के गर्याचों आमी यो भोलूम ता आम्रो आयो यो चाहीं मीटर मा दी एको रहीचा यहां तेसेले मीटर माचे आमी लिएको छो इन्टर्ण डिएस 1.4 रा हाइट 1.5 अब यह उटा रेक्टांगुलर टीन कैन्स कुत लेन्थ ब्रेथ हाइट दीशा क्या शा भनेची भोलूम निकाननुस एती भोलूम लाइता हामी लाटाउनुस अब के गर्नूस तेसमा डिवाइ वे इन्टुछ वे अच्छ विघ टुछ विट विजा श्यार ठाइट अषब लाइटागया इसर वाइटार च्छ.